चलिए good evening everyone, good evening everyone, नमस्कार, शुभ संध्या, सत श्री अकाल, राम राम, राधे राधे। मैं रंजीत यादव आप सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं, इस्तकबाल करता हूं आपके अपने सबसे favourite GS by Ranjeet Yadav sir YouTube channel पर। <clears throat> सारे के सारे साथी फटाफट जुड़ जाइए, आ जाइए मेरे दोस्त। चलिए, विशन नायक, यूपीपी, मनोज यादव जी, आप सबका तहे दिल से हार्दिक स्वागत है, इस्तकबाल है। आ जाओ सारे साथी, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? फटाफट चलिए, फटाफट सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए मेरे दोस्त। आज आपने देख लिया होगा polity की चौथी क्लास है और आज का टॉपिक है प्रस्तावना। दो लेक्चर में हम प्रस्तावना को कंप्लीट करेंगे, इज that clear? चलिए, सीनू धौरिया जी, विशन नायक जी, मनोज यादव जी, आप सबका स्वागत है, इस्तकबाल है, वंदन है। तो भैया <clears throat> आज का जो टॉपिक है उस टॉपिक को हम प्रस्तावना बोलते हैं, ठीक है मेरे भाई। प्रस्तावना को हम उद्देश्य का भी बोलते हैं और प्रस्तावना को हम आमुख भी बोलते हैं। ध्यान में रखना, किसी भी नाम से प्रश्न आए कॉपी कलम निकाल के बैठ जाओ और नोट डाउन करते रहो। अपने नोट्स बनाओगे हाथ से तो उसका मजा कुछ और है, ध्यान में रखना। ऑनलाइन कभी ऑफलाइन का स्थान नहीं ले सकता, वैसे पीडीएफ पीपीटी कभी हाथ से लिखे हुए नोटों का स्थान नहीं ले सकती। तो सारे साथी आ जाइए, अंकित बघेल जी जय हिंद भैया, जय हिंद, सारे के सारे साथी आ जाइए। तो आज का जो विषय है वो भारतीय संविधान की प्रस्तावना है, जिसको हम उद्देश्य का कहते हैं, आमुख कहते हैं, प्रियम्बल कहते हैं। ध्यान में आपको रखना है मेरे भैया, ठीक है। राम राम भैया, राम राम। सारे के सारे साथी जुड़ जाइए, अपनी वाली को भी जोड़ लीजिए, विशन नायक जी, अंकित बघेल जी, सिनु धौरिया जी, मनोज जी। चलिए, प्रस्तावना, उद्देश्य का, आमुख और प्रियम्बल, ये सारी की सारी जो है वो बात एक ही है, इस बात को समझना, ठीक है। चाहे आप प्रस्तावना कह लो, चाहे आप उद्देश्य का कह लो, चाहे आप आमुख कह लो और चाहे आप इंग्लिश में प्रियम्बल कह लीजिए, बात मेरे बच्चे एक ही होगी, इस बात को समझना, ठीक है। तो ये हमारा आज का क्या है, टॉपिक है, इस बात को समझना। तो प्रस्तावना क्या है? प्रस्तावना का मतलब है संविधान की भूमिका या आमुख। तो सबसे पहले तो हमें यही जानना है कि आखिर प्रस्तावना होती क्या है। तो प्रस्तावना, प्रस्तावना संविधान की भूमिका या आमुख है। समझना सारे के सारे। जब भी किसी किताब को आप पढ़ते हैं तो उस किताब में सबसे पहले राइटर निष्कर्ष के तौर पर एक भूमिका, एक आमुख को लिखता है और उस निष्कर्ष, उस आमुख में ये बताने का प्रयास करता है कि उस पूरी किताब का निष्कर्ष क्या है, इस पूरी किताब में क्या-क्या बताने का प्रयास किया गया है, इस बात को आपको समझना है। ठीक है सचिन चौधरी जी, तो प्रस्तावना संविधान की भूमिका या आमुख की भांत है जिसमें संविधान के उद्देश्य एवं आदर्श होते हैं। तो प्रस्तावना संविधान की भूमिका या आमुख है जिसमें संविधान के, जिसमें संविधान के उद्देश्य, ठीक है, आदर्श यानी आइडिया, ठीक है। तो प्रस्तावना में क्या है? संविधान के उद्देश्य हैं, आदर्श हैं, शासन प्रणाली का स्वरूप है, शासन प्रणाली का स्वरूप, ठीक है। तो प्रस्तावना संविधान की भूमिका या आमुख है जिसमें संविधान के उद्देश्य, आदर्श, शासन प्रणाली का स्वरूप एवं संविधान के लागू होने की तिथि का पता चलता है, एवं संविधान के, एवं संविधान के लागू होने की, संविधान के लागू होने की तिथि का पता चलता है, तिथि का पता चलता है। Is that clear? तो एक बात तो मुन्ना ये देखिए, तो कोई आपसे पूछे मेरे बच्चे प्रस्तावना क्या है, तो प्रस्तावना ही आमुख है, प्रस्तावना ही उद्देश्य का है, जिसको पढ़कर हमें संविधान के उद्देश्य पता चलते हैं, संविधान के आदर्श पता चलते हैं, शासन प्रणाली का स्वरूप पता चलता है और किस दिन संविधान लागू हुआ था ये तिथि हमें पता चलती है। किससे मेरे बच्चे? प्रस्तावना को पढ़कर इस बात को समझना। अरे किसको पढ़कर? प्रस्तावना को पढ़कर इस बात को समझेगा। Is that clear? तो प्रस्तावना संविधान की भूमिका या आमुख है जिसमें संविधान के उद्देश्य, आदर्श, शासन प्रणाली के स्वरूप एवं संविधान के लागू होने की तिथि का पता चलता है। इस बात को आपको समझना है, सारे के सारे साथी इसको ध्यान रखना है। तो थोड़ा सा सीखने की कोशिश करेगा सारे साथी। जब हम प्रस्तावना की बात करेंगे, when we talking about preamble, है ना, प्रस्तावना या आमुख या इसको क्या कहते हैं, उद्देश्य का भी कहते हैं, इस बात को समझना। तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट आप ये जानिए कि प्रस्तावना को कहां से लिया गया, तो यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया, ठीक है। The preamble, the concept of preamble taken from the USA.
अमेरिका के संविधान से हमने प्रस्तावना ली। आप सब जानते हैं कि भारतीय संविधान को बनाने के लिए 60 देशों के संविधान को पढ़ा गया और उन 60 देशों में से जो बातें अच्छी लगती गई वो लेते गए। तो वैसे ही प्रियम्बल का जो कॉन्सेप्ट है वो अमेरिका से लिया गया और प्रस्तावना की जो भाषा का स्वरूप है, ठीक है भैया, प्रस्तावना की जो भाषा का स्वरूप है वो मेरे दोस्त हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया। ठीक है, कहाँ से लिया? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। तो कोई आपसे पूछे प्रस्तावना की भाषा का स्वरूप कहाँ से लिया है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया है। प्रस्तावना कहाँ से ली है? अमेरिका के संविधान से ली है। और प्रस्तावना को किसकी देन मानते हैं मेरे बच्चे? तो नेहरू की देन मानते हैं। ठीक है मेरे बच्चे, जवाहरलाल नेहरू की देन मानते हैं। तो कोई आपसे पूछे प्रस्तावना किसकी देन है? जवाहरलाल नेहरू की देन है। प्रस्तावना की भाषा का स्वरूप कहाँ से लिया? ऑस्ट्रेलिया से लिया। प्रस्तावना कहाँ से ली? अमेरिका के संविधान से ली। ठीक है, नरेंद्र बघेल जी, राम राम जी, Shivshankar Kumar Gautam ji, magic of reasoning by DP Yadav ji. ठीक है, ध्यान में रखना मेरे दोस्त। ठीक है, मैंने आपको ऑलरेडी कॉन्टैक्ट नंबर मैंने आपको बताया कि इस पर व्हाट्सअप करेंगे आप चौरानवे सौ दस सात सौ पचानवे, इस पर आप व्हाट्सअप करें, मैं आपको खुद कॉल कर लूँगा। या जिसको पीडीएफ चाहिए या जिसको ऑनलाइन कोर्स चाहिए या ऑफलाइन में ऑलरेडी पढ़ा ही रहा हूँ भगवान टाकीज आगरा पर जीएस स्पेशल बैचेस, तो चौरानवे सौ दस सात सौ पचानवे ध्यान में रखना यह है। ज्योति विद्याचार्य जी, राधे राधे जी, वीना जी, राधे राधे। तो गुड इवनिंग एवरीवन, आ जाओ सारे के सारे साथी। तो मैंने बोला प्रस्तावना कहाँ से ली? अमेरिका के संविधान से। प्रस्तावना की भाषा का स्वरूप ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। प्रस्तावना किसकी देन है? नेहरू की देन। जैसे आपसे मैं पूछूं कि आप किसकी देन है, जैसे मैं आपसे पूछूं कि आप किसकी देन है, तो मैं आप क्या कहोगे? मैं अपने मम्मी पापा की देन हूं। ठीक है मेरे बच्चे, ठीक वैसे ही प्रस्तावना किसकी देन है? नेहरू की देन है। क्यों देन है, इस बात को समझना। क्योंकि बेटा सबसे पहले प्रस्तावना उद्देशिका को 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की तीसरी बैठक में, 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की तीसरी बैठक में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने एक उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था, एक ऑब्जेक्टिव मोशन पेश किया था, इस बात को समझना। और यही उद्देश्य प्रस्ताव आगे चल के 22 जनवरी 1947 को पास कर दिया गया, पारित कर दिया गया, इस बात को समझना। और यही प्रस्तावना, यही उद्देश्य प्रस्ताव आगे चल के भारतीय संविधान की क्या बनी? प्रस्तावना बनी, इस बात को समझना। हालांकि उसका नाम उद्देश्य का दिया गया। ठीक है मेरे बच्चे, तो सारे के सारे साथी समझना, प्रस्तावना अमेरिका के संविधान से ली, प्रस्तावना की भाषा का स्वरूप ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया, प्रस्तावना किसकी देन है? नेहरू की देन है। क्यों? क्योंकि 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था। लेकिन चूंकि शुरुआती बैठकों में मुस्लिम लीग भाग नहीं ले रही थी, तमाम देशी रियासतें विरोध कर रही थी, तो ऐसे में डॉक्टर अंबेडकर ने नेहरू जी से कहा यह एक महत्वपूर्ण प्रस्ताव है, इसको इतनी आसानी से और जल्दी पेश मत करो, थोड़ा सा रुकिए। तो आगे चल के 22 जनवरी 1947 को इस उद्देश्य प्रस्ताव को पेश किया गया और यही उद्देश्य प्रस्ताव आगे चलकर भारतीय संविधान की प्रस्तावना बना, जिसको उद्देश्य का नाम दिया गया। अरे भैया क्या नाम दिया गया? उद्देश्य का नाम दिया गया, इस बात को समझना। तो ये भारतीय संविधान में जोड़ा सबसे पहले है, लेकिन बनी सबसे अंत में प्रस्तावना, इस चीज को समझना। बनी सबसे अंत में प्रस्तावना, इस बात को समझना, ठीक है। तो फटाफट आप स्क्रीनशॉट लेते चलें। तो आज हम का टॉपिक है प्रस्तावना। तो प्रस्तावना को उद्देश्य का भी कहते हैं, आमुख भी कहते हैं, प्रियम्बल भी कहते हैं। प्रस्तावना को पढ़ के संविधान के उद्देश्य, आदर्श, शासन प्रणाली का स्वरूप एवं संविधान के लागू होने की तिथि का पता चल जाता है, इस बात को समझना। प्रस्तावना अमेरिका के संविधान से ली। प्रस्तावना कहाँ से ली मेरे बच्चे? अमेरिका के संविधान से, इस बात को समझना है, ठीक है। कहाँ से ली? अमेरिका के संविधान से। प्रस्तावना की भाषा का स्वरूप ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। किसकी देन है? नेहरू की देन है। और यही उद्देश्य प्रस्ताव आगे चल के क्या बना? प्रस्तावना बना, इस बात को समझना, ठीक है। अंकित जी, शिवशंकर कुमार गौतम जी, इस बात को समझिएगा मेरे बच्चे, ठीक है। तो एक बात तो यह है, फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए सारे के सारे साथी, ठीक है। सारे के सारे साथी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अरे बोलो हाँ कि ना। अब देखो मेरे भाई, जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूं, प्रस्तावना की बात कर रहे हैं, तो प्रस्तावना की शुरुआत कैसे होती है, किससे होती है, उसको देखिए। तो जब हम प्रस्तावना की बात करेंगे तो प्रस्तावना इतना महत्वपूर्ण है कि किसी ने इसको कह दिया ये तो संविधान की आत्मा है, किसी ने कह दिया ये तो संविधान का कुंजी नोट है, किसी ने कह दिया कि ये तो संविधान का आभूषण है, किसी ने कह दिया प्रस्तावना अगर संविधान अगर शरीर है तो प्रस्तावना उसकी आत्मा है, ठीक है भैया। तो प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहते हैं, कुंजी कहते हैं, आभूषण कहते हैं, निष्कर्ष है संविधान का प्रस्तावना, सार है, दर्पण है, इस बात को समझना, आईना है। यानी मैं आपको बताऊंगा कि गजेंद्र जी ने क्या कहा, मैं आपको बताऊंगा सुभाष कश्यप ने इसके बारे में क्या कहा, ध्यान में रखना। तमाम बड़े-बड़े लोग ने बड़ी-बड़ी बातें प्रस्तावना के बारे में कही और हमको ये जाननी भी है कि किस बड़े विद्वान ने प्रस्तावना के बारे में क्या-क्या कोटेशन दिया, इस चीज को आपको समझना है, ठीक है मेरे बच्चे, इस बात को समझना। तो प्रस्तावना की बात कर रहे हैं तो प्रस्तावना संविधान की आत्मा है, कुंजी है, आभूषण है, निष्कर्ष है, सार है, दर्पण है, आईना है। तो निश्चित तौर पर इसमें कोई ना कोई तो ऐसी बात होगी जिसके लिए लोगों को इसे आत्मा कहना पड़ा, Is that clear? और मेरे दोस्त आप सब जानते हैं कि आत्मा नाम से संविधान से दो क्वेश्चन बनते हैं। एक है आर्टिकल नंबर बत्तीस, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने आर्टिकल बत्तीस को संविधान की आत्मा कहा था मेरे बच्चे। क्योंकि क्योंकि आर्टिकल बत्तीस मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। क्वेश्चन पूछे किस भाग को संविधान की आत्मा कहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रस्तावना। और मेरे दोस्त सुभाष कश्यप ने भी आत्मा कहा, गजेंद्र गडकर ने भी मेरे दोस्त कहा, ठीक है, ध्यान में आपको रखना है। तो एक बात तो ये है जो आपको जाननी है, तो हम एक एक करके डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब देखो भैया, प्रस्तावना की शुरुआत कहाँ से हो रही है? प्रस्तावना की शुरुआत हो रही है हम भारत के लोग, हम भारत के लोग भारत को समझना सारे के सारे साथी। तो सबसे पहला प्रश्न तो ये बनेगा कि प्रस्तावना में भारत शब्द कितनी बार है? तो दो बार है मेरे बच्चे। अरे कितनी बार है? दो बार है। कोई आपसे पूछे प्रस्तावना में भारत शब्द कितनी बार है, तो आप कह देना मेरे बच्चे कि भारत शब्द दो बार है, ठीक है। We the people of India, यानी इंडिया शब्द दो बार है कि हम भारत के लोग भारत को, अब क्या क्या संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, सारे साथी समझना, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए, गणराज्य बनाने के लिए, इस बात को आपको समझना है। अरे बोलो हाँ के ना, तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूं, ठीक है। तो सारे के सारे साथी आ जाइए फटाफट, सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए सारे के सारे साथी फटाफट, ठीक है। तो एक बात तो ये है कि हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए। तो अब इतने शब्दों से थोड़ा सा सीखने की कोशिश करना। सारा खेल शब्दों का है प्रियम्बल में, सारा खेल polity में शब्दों का है। शब्द आपके पास मेरे दोस्त क्लियर होने चाहिए, इस बात को समझना, ठीक है। तो सारे के सारे साथी हमारे समझने का प्रयास करें जो हम आपसे कहने की कोशिश कर रहे हैं। यह प्रस्तावना की शुरुआत है। तो देखो बच्चा हुआ क्या, जिस प्रकार किसी लड़की को देखो आप कहते हो बड़ा ब्यूटीफुल है, को लड़की ब्यूटीफुल कर गई चुल, कि बहुत हॉट है, बहुत सेक्सी है, या ये लड़का बहुत हैंडसम है। ठीक वैसे ही प्रस्तावना को पढ़ के तमाम विद्वान ने कहा ये तो संविधान की आत्मा है, ये तो संविधान का आभूषण है, ये तो संविधान का कुंजी नेट है, ये तो संविधान का सार है, निष्कर्ष है।
तो किस भाग को प्रस्तावना के, किस भाग को आत्मा कहते हैं? तो आप कहते हैं ना प्रस्तावना को। भारतीय संविधान की आत्मा प्रस्तावना को भी कह रहे हैं, इस चीज को आपको समझना। अरे बोलो हाँ के ना। अंकित बघेल मेरे दोस्त, अब क्या तेरे तेल लगाऊं जब तुझे मजा आएगा? मेरे भाई आप मत पढ़िए, मैं तो आपसे जबरदस्ती कर ही नहीं रहा, समझना। अब ऑफलाइन की तरह थोड़ी ना हो पाएगा, कैमरा है मेरे सामने। तो सारे साथी समझना आ, मेरे दोस्त कि एक बंदा है हैरी और एक बंदा है कलुआ। हैरी भारत में आया है भारत को जानने, क्योंकि उसके पीएचडी का विषय है कि वो भारत को जानना चाहता है कि आखिर भारत कैसा है, भारत राज्य कैसा है, यहाँ की सरकारें कैसी हैं। लेकिन अचानक हैरी के प्रोफेसर का फोन आ जाता है और हैरी को वापस अमेरिका जाना पड़ता है। हैरी दिल्ली पहुंचता है और दिल्ली के इंदिरा गांधी टर्मिनल से फ्लाइट पकड़ता है। जस्ट हैरी की बगल वाली सीट पर कलुआ बैठा था। हैरी दुखी था तो कलुआ ने पूछा कि भाई साहब आप क्यों दुखी हैं? कहे I want to know about India, मैं भारत के बारे में जानना चाहता हूं कि भारत कैसा है। कह यार तू क्या जानना चाहता है, भारत में गरीबी है, अशिक्षा है, पेपर यहाँ आउट हो जाते हैं यार, मैं खुद बाहर जा रहा हूं नौकरी करने के लिए। कि no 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 I want to know about India, मैं भारत के बारे में जानना चाहता हूं। तो ऐसे में कलुआ ने प्रस्तावना फाड़ी संविधान की किताब में से और हैरी के हाथ में दे दी, कहा इसको तू पढ़ ले, तुझे भारत के बारे में पता चल जाएगा कि आखिर भारत कैसा है। इस चीज को आपको समझना है। अरे बोलो हाँ कि ना, इस बात को समझना। तब हैरी प्रस्तावना को पढ़ना शुरू करता है कि we the people of India, हम भारत के लोग। हैरी बेहोश, कलुआ ने कहा पहली लाइन में ही बेहोश हो गया। उठा हैरी कि वाह वाह वाह, क्या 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 देश है। कि क्या हुआ कि भैया आपका जो ये हम शब्द है ये यूनिटी को दर्शाता है, ये एकता को दर्शाता है। चाहते तो हम मैं लिख सकते थे, लेकिन दर्द दिलों के कम हो जाते, मैं और तुमगर हम हो जाते। हम शब्द यूनिटी को दर्शाता है, एकता को दर्शाता है। वाह, शुरुआती कितनी गजब की है। हम भारत के लोग, बच्चा बच्चा, एक एक नागरिक, we the people of India, हम भारत के लोग। भारत को क्वेश्चन बनेगा, भारत शब्द कितनी बार है? दो बार। क्वेश्चन बनेगा प्रस्तावना किस शब्द से शुरू हुई? हम भारत के लोग से। अब हैरी कलुआ को बताता है कि कलुआ इस लाइन का मतलब समझता है तू? इस लाइन का मतलब है कि भारत का संविधान भारत के लोगों ने बनाया है, भारत का संविधान भारत के लोगों ने अपनाया है, और भारत के संविधान की समस्त शक्तियां, सत्ता का स्रोत जनता है, लोग हैं। इस बात को समझना मेरे बच्चे। अरे बोलो हाँ कि ना। एक एक चीज कि भारत का संविधान किसने बनाया है? भारत के लोगों ने। भारत का संविधान किसने अपनाया है? भारत के लोगों ने। इस बात को आपको समझना है। और भारत के संविधान की समस्त शक्तियों का स्रोत, सत्ता का स्रोत कौन है? भारत के लोग हैं। इस बात को समझना।
We the people of India है। Is that clear मेरे बच्चे? अरे बोलो हाँ के ना। तो एक बात तो मुन्ना ये है जो आपको जाननी है। कलुआ को मजा आया कि यार हैरी अच्छा इसका मतलब ये है कि हाँ हाँ भैया इसका मतलब ये है, इस बात को समझना है। अरे बोलो हाँ के ना, ठीक है, समझना। तो हम भारत के लोग भारत को कैसा बनाना चाहते हैं? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। कैसा बनाना चाहते हैं? समाजवादी। कैसा बनाना चाहते हैं? पंथ निरपेक्ष। कैसा बनाना चाहते हैं? लोकतंत्रात्मक। कैसा बनाना चाहते हैं? गणराज्य बनाने के लिए। समझना। अब ये क्वेश्चन आता है, ये जो क्वेश्चन आता है, ये जो सीक्वेंस है कि भारतीय संविधान का, भारतीय संविधान की प्रस्तावना का सही सीक्वेंस क्या है, तो सप्रश पलग, ध्यान में रखना, पलंग ध्यान रखना। ग का मतलब गणराज्य, ल का मतलब लोकतंत्रात्मक, प का मतलब पंथ निरपेक्ष, स का मतलब समाजवादी और स प्र का मतलब संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। तो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक, गणराज्य। कई बार ये एग्जाम में क्वेश्चन आया मेरे बच्चे, कई बार। तो ये सीक्वेंस ध्यान रखेंगे और इंग्लिश में इसको ट्रिपल एस डी आर कहते हैं, अर्थात मेरे दोस्त sovereign, socialist, secular, democratic, republic. बहुत बार ये सीक्वेंस का क्वेश्चन आया है, इस बात को समझेगा सारे के सारे साथी। अरे बोलो हाँ कि ना, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अरे बोलो हाँ कि ना, ठीक है। तो ये पाँच बातें ध्यान रखना, एक एक बात को बड़े डिटेल में हम डिफाइन कर रहे होंगे, ध्यान में आपको रखने, ठीक है। फटाफट सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए मेरे बच्चे। अगर आपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पर आपको क्लासेस मिलेंगी, तो थोड़ा सा सीखने की कोशिश करना जब हम प्रस्तावना की बात करेंगे तो। तो ठीक है, तो प्रस्तावना को पढ़ के क्या-क्या पता चल रहा है इस बात को समझना। प्रस्तावना को पढ़ के सबसे पहले हमें पता चल रहा है कि शासन की शक्ति का स्रोत क्या है, ठीक है। शासन शक्ति का स्रोत क्या है, ध्यान में आपको रखना है। शासन की शक्ति का स्रोत क्या है, सबसे पहली बात तो हमें यह पता चल रही है। दूसरा, शासन शक्ति का स्वरूप क्या है, शासन का स्वरूप क्या है, नेचर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, शासन का स्वरूप क्या है और शासन शक्ति का उद्देश्य क्या है, शासन का उद्देश्य क्या है, ठीक है, ध्यान में आपको रखना है। तो सभी साथी बड़े इश्क और अदब के साथ देखेंगे, सीखेंगे, सुनेंगे, ठीक है। देखो भैया, शासन की शक्ति का स्रोत है जनता।
अर्थात हम भारत के लोग, हम भारत के लोग, we the people of India. आज भारत के संविधान की समस्त शक्तियां किसके पास हैं? भारत के लोगों के पास हैं, भारत की जनता के पास हैं। इस बात को समझना, इसी को कहते हैं हम लोक प्रभुता, लोक सत्ता। इस बात को समझना। तो जनता के पास हैं, हम भारत के लोगों के पास हैं, और इसी को कहते हैं लोक प्रभुता। लोगों की प्रभुता है आज, ठीक है, लोक प्रभुता। शासन का स्वरूप कैसा है? अभी आपको बताया था, शासन का स्वरूप है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, ठीक है, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, ठीक है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक, लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ये है शासन का स्वरूप मेरे बच्चे, बहुत बार क्वेश्चन आया है। और शासन का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है न्याय देना, उद्देश्य है स्वतंत्रता देना, उद्देश्य है समानता देना, ठीक है, उद्देश्य है बंधुता, भाईचारे की बात कर रहे हैं, ठीक है मेरे बच्चे, बंधुता, व्यक्ति की गरिमा, ठीक है, व्यक्ति की गरिमा, डिग्निटी की बात कर रहे हैं, एकता एवं अखंडता, यूनिटी एंड इंटीग्रिटी, एकता एवं अखंडता। ये शब्द आपको प्रस्तावना में मिलेंगे बार बार, ध्यान में आपको रखना है। तो भारतीय संविधान में शासन का उद्देश्य न्याय देना, स्वतंत्रता देना, समानता देना, भाईचारे को बढ़ावा देना, व्यक्ति की गरिमा को बनाए रखना, एकता और अखंडता की बात की गई है। ठीक है भैया, शासन का स्वरूप कैसा है? हम संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न हैं, समाजवादी हैं, पंथ निरपेक्ष हैं, लोकतंत्रात्मक हैं, गणराज्य हैं। ठीक है मेरे बच्चे, शासन शक्ति का स्रोत क्या है? जनता है, अर्थात लोक प्रभुता जनता के हाथ में है, लोगों के हाथ में है। इस बात को आपको समझना है मेरे दोस्त। अरे बोलो हाँ कि ना मेरे बच्चे। तो एक बात तो मुन्ना ये है, तो सारे के सारे साथी फटाफट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए मेरे दोस्त, फटाफट इसका क्या ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इस बात को समझना। ठीक है, एक एक करके हम सारी चीजों को डिस्कस करेंगे, इन एक एक शब्दों को डिस्कस करेंगे कि इन शब्दों का मतलब क्या होता है, इस बात को समझेगा। Is that clear? ठीक है, ठीक है, ध्यान में आपको रखना है। चलिए अब देखिए, सबसे पहला है शासन शक्ति का स्रोत। ठीक है, तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट क्या है? शासन शक्ति का स्रोत। शासन शक्ति का स्रोत।
ठीक है मेरे बच्चे, बाकायदा नोट्स बनाते जाइए, पढ़ते जाइए। शासन शक्ति का स्रोत, और हमने शासन शक्ति का स्रोत किसको बताया? जनता को। ठीक है, अर्थात लोक प्रभुता किसके पास है? जनता के पास है। ठीक है, इस बात को समझना। तो भारत के संविधान की समस्त शक्तियां किसके पास हैं? लोगों के पास। भारतीय संविधान को किसने अपनाया? भारत के लोगों ने। भारतीय संविधान को किसने बनाया? भारत के लोगों ने। भारतीय संविधान की शक्तियां किसके पास हैं? भारत के लोगों के पास हैं। इस बात को आपको समझना है। अरे बोलो ना, तो संविधान के अनुसार, प्रस्तावना के अनुसार शासन शक्ति का स्रोत जनता है, ध्यान में आपको रखना है। तो सारी लोक प्रभुता जनता में निहित है, सारी शक्ति जनता में निहित है, क्योंकि प्रस्तावना की शुरुआत कहां से होती है? हम भारत के लोग से। तो ध्यान में रखना, प्रस्तावना की शुरुआत हम भारत के लोग से होती है, हम भारत के लोग से, we the people of India. और प्रस्तावना का जो अंत है वो कहां से होता है कि हम भारत के लोग इस संविधान की प्रस्तावना को अंगीकृत करते हैं, अधिनियमित करते हैं, आत्मार्पित करते हैं। ये तीन शब्द हैं। तो अधिनियमित, अंगीकृत, आत्मार्पित कौन करता है? भारत के लोग करते हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे कि भारतीय संविधान किसने बनाया, तो ऑप्शन में संविधान सभा हो तो संविधान सभा टिक करेंगे, वरना भारत के लोग। भारत के संविधान को किसने अपनाया, ऑप्शन में संविधान सभा है तो संविधान सभा को टिक करेंगे, वरना भारत के लोग। भारत के संविधान की शक्ति किसके पास है? तो मेरे दोस्त जनता के पास है। लोक प्रभुता किसके पास है? तो आप कह देना जनता के पास है। इस बात को समझना, क्योंकि प्रस्तावना की शुरुआत हम भारत के लोग से होती है और अंत अंगीकृत, अधिनियमित, आत्मार्पित से होता है। इस बात को समझना। एक विद्वान है केसी व्हीलर, उन्होंने भारत के संविधान में लोक प्रभुता को भ्रम कहा। ठीक है, ध्यान में रखना। तो केसी व्हीलर नामक विद्वान ने, केसी व्हीलर नामक विद्वान ने विद्वान ने लोक प्रभुता को, लोक प्रभुता को भारत में भ्रम कहा, भारत में भ्रम कहा। ठीक है, तो उन्होंने क्या कहा केसी व्हीलर ने कि लोक प्रभुता का भ्रम है, इस बात को समझना। ठीक है मेरे बच्चे, तो केसी व्हीलर ने भारतीय संविधान को अर्धसंघीय भी कहा, अर्ध संघीय, जिसको हम कहते हैं क्वेसी फेडरल। ये भी क्वेश्चन आता है कि भारतीय संविधान को अर्ध संघीय किसने कहा? केसी व्हीलर ने कहा। ठीक है भैया, क्वेसी फेडरल बोलते हैं इंग्लिश में। अरे बोलो हाँ कि ना। शिव यादव जी, अंकित बघेल जी, आसिफ अंसारी जी, ठीक है, प्रिंस राम जी, कुलदीप शर्मा जी, आप सबका स्वागत है। तो केसी व्हीलर नामक विद्वान ने लोक प्रभुता को भारत में भ्रम कहा। ध्यान में आपको रखना, क्यों भ्रम कहा? क्योंकि मेरे दोस्त संविधान सभा का इलेक्शन इनडायरेक्ट तरीके से हुआ, जनता द्वारा नहीं हुआ। लेकिन मेरे बच्चे, लोक प्रभुता का भ्रम नहीं है भारतीय संविधान, क्योंकि आजादी के बाद जब पहली बार इलेक्शन हुआ तो ज्यादातर वो लोग जीते जो संविधान सभा के सदस्य थे, जिन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लिया था। निश्चित तौर पर उनकी लोकप्रियता भारतीय लोगों में थी, इस बात को समझना। इस टाइप के क्वेश्चन मेंस में आते हैं, लेकिन अभी मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से हम पढ़ नहीं रहे हैं, हम प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं। आपको पीसीएस का पेपर देना हो, आरओ एआरओ का पेपर देना हो, एसएससी का पेपर देना हो, पुलिस एसआई का पेपर देना हो, है ना, प्रत्येक एग्जामिनेशन के लिए फैक्चुअल से लेकर डिटेल तक जा रहे हैं। ठीक है मेरे दोस्त, समझना। तो लोक प्रभुसत्ता का क्या सीन है उसकी हमने बात करी थी। अरे बोलो हाँ कि ना। एक बात तो मुन्ना ये है जो आपको समझना है, ठीक है। चलिए, हाँ बिल्कुल गुरु जी उन्होंने भारत को अर्थ संघीय भी कहा, अंकित बघेल बता तो दिया। अब देखो एक एक करके पहले शब्दों के अर्थ को क्लियर करो। सबसे पहला शब्द है कि संप्रभुता क्या है। संप्रभुता क्या है? व्हाट इज सोवरेनिटी? ठीक है, संप्रभुता क्या है? बड़े प्यार के साथ बेटा, संप्रभुता का मतलब होता है जब कोई राज्य किसी भी आंतरिक एवं बाहर निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है और उस पर कोई भी आंतरिक बाहर दबाव नहीं है। When state are free to take any decision and state have no internal and outer pressure called a sovereign state. Bharat एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न वाला राज्य है क्योंकि भारत अपने आंतरिक एवं बाह्य मामलों में निर्णय स्वयं ले सकता है। हम पर कोई अमेरिका का दबाव नहीं, हम पर कोई पाकिस्तान का दबाव नहीं। इस बात को समझना है, ध्यान में आपको रखना है। ठीक है, तो संप्रभु राज्य ऐसा राज्य होता है, ऐसा राज्य होता है जो अपने आंतरिक एवं बाह्य मामलों पर, जो अपने आंतरिक एवं बाह्य मामलों पर निर्णय स्वयं लेता है।
उस पर किसी का कोई दबाव नहीं होता, कोई दबाव नहीं होता। ठीक है, तो संप्रभु का मतलब है कि जब आप निर्णय लेने के लिए क्या है, स्वतंत्र हैं। मेरे बच्चे, हमें 370 हटाना था हटा दिया, राम मंदिर बनाना था बना दिया, नोटबंदी करनी थी कर दिया। कोई पाकिस्तान, अमेरिका, रूस और चीन के दबाव में हम काम नहीं करेंगे। भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न राज्य है, भारत एक संप्रभु राज्य है, India is a sovereign country because India अपने आंतरिक मामलों में, बाह्य मामलों में स्वयं निर्णय ले सकता है, उस पर कोई किसी का दबाव नहीं है। अतः कोई आपसे पूछे क्या भारत एक संप्रभु राज्य है, तो आप कह देना हाँ, भारत एक संप्रभु राज्य है, क्योंकि भारत अपने आंतरिक बाह्य मामलों में निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है, उस पर कोई भी आंतरिक बाह्य दबाव नहीं है। अगर आपके घर में आपके पापा की चलती है तो मेरे बच्चे आपके पापा संप्रभु हैं। अगर आपके घर में आपकी मम्मी की चलती है तो मेरे बच्चे आपकी मम्मी संप्रभु हैं, इस बात को समझना। अगर आपके घर में आपके भाई की चलती है, भाई कोई भी निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है, तो आपका भाई संप्रभु है, इस बात को समझना। Is that clear? तो संप्रभु राज्य उस राज्य को कहते हैं जो कोई भी निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है और उस पर आंतरिक एवं बाह्य मामलों में कोई भी दबाव नहीं है, और उस पर आंतरिक एवं बाह्य मामलों पर कोई भी दबाव नहीं है, इस बात को समझना। अब आंतरिक निर्णय बाह्य निर्णय क्या होते हैं इसको थोड़ा सा समझिएगा बड़े इश्क के साथ। तो आंतरिक निर्णय क्या है? आंतरिक निर्णय, ठीक है, और बाह्य निर्णय क्या है? मेरे बच्चे बाह्य निर्णय में हम रखते हैं विदेश नीति, फॉरेन पॉलिसी, ठीक है। बाह्य निर्णय भारत पाकिस्तान संबंध, भारत रूस संबंध, भारत अमेरिका संबंध। जबकि मेरे दोस्त आंतरिक मामलों में हम रखते हैं धार्मिक निर्णय, सामाजिक निर्णय, आर्थिक निर्णय, राजनैतिक निर्णय, ठीक है, ये सब आंतरिक मामलों में आ जाते हैं। लेकिन बाह्य मामलों में क्या आता है? विदेश नीति। तो इन दोनों में ही भारत अपने निर्णय लेने के लिए क्या है, स्वतंत्र है, उस पर कोई भी आंतरिक एवं बाह्य दबाव नहीं है। अतः मेरे बच्चे भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न राज्य है, इस बात को समझना। फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए, भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न राज्य है, इस बात को समझना, ठीक है। तो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, फिर एक शब्द आता है मेरे बच्चे, समाजवाद क्या है, ठीक है। फिर एक कॉन्सेप्ट आता है समाजवाद।
तो समाजवाद, सोशलिस्ट, सोशलिज्म, समाजवाद एक विचारधारा का नाम है। तो भैया क्या है ये? बेसिकली एक आइडियोलॉजी है, ये एक विचारधारा है, ठीक है। और ये कैसी विचारधारा है? जो समानता पर बल देती है, ठीक है, समानता पर बल देती है। और वो भी कैसी समानता मेरे बच्चे? आर्थिक समानता। अगर मैं एक शब्द में इसको डिफाइन करूं तो समाजवाद एक ऐसी विचारधारा है जो आर्थिक समानता पर बल देती है, इकोनॉमिक इक्वलिटी पर बल देती है, ठीक है। तो आर्थिक समानता की बात करती है, संपत्ति के समाजीकरण की बात करती है, संपत्ति के समाजीकरण अर्थात समतलीकरण भी कह सकते हैं। तो संपत्ति का सब में बंटवारा हो, इस बात को समझना। मजदूर और वंचित वर्गों का कल्याण करने की बात करती है, मजदूर एवं वंचित वर्गों के, मजदूर एवं वंचित वर्गों के कल्याण की बात करती है, ठीक है, मजदूर एवं वंचित वर्गों के कल्याण की बात करती है। और समाजवाद शोषण की समाप्ति की बात करता है। किसकी बात करता है? शोषण की समाप्ति की बात करता है। इस बात को समझना मेरे दोस्त सारे के सारे, ठीक है। तो समाजवाद एक ऐसी विचारधारा है जो समानता पर बल देती है, संपत्ति के समाजीकरण की बात। तो ये वो पॉइंट्स हैं, ये जो समाजवाद के अंतर्गत आते हैं, इस बात को समझना। अरे बोलो हाँ कि ना, ठीक है। तो समाजवाद, तो भारत एक समाजवादी देश है, India is a socialist country, इस बात को समझना। भारत में क्या है? समाजवाद है। तो कोई आपसे पूछे क्या भारत एक समाजवादी राज्य है? हाँ है, क्योंकि प्रस्तावना में स्पष्ट लिखा है कि हम भारत को समाजवादी बनाना चाहते हैं, अर्थात आर्थिक समानता लाना चाहते हैं, अर्थात संपत्ति का समझा समाजीकरण करना चाहते हैं, अर्थात आय की असमानता को कम करना चाहते हैं। ध्यान में आपको रखना है, अर्थात आय की असमानता को कम करना चाहते हैं, आय की असमानता को कम करना चाहते हैं, आय की असमानता को कम करना चाहते हैं, इस बात को समझना, ठीक है। सारे के सारे पॉइंट है। जीवन स्तर की असमानता को कम करना चाहते हैं, ध्यान में आपको रखना है। अरे बोलो हाँ कि ना, ठीक है। तो भारत कैसा है? समाजवादी देश है, इस बात को समझना, ठीक है, ध्यान में रखना। समाजवाद को भारतीय संविधान में व्याख्यायित नहीं किया गया है, समाजवाद की परिभाषा भारतीय संविधान में नहीं है। डीएसए केस हुआ, उस केस में समाजवाद की व्याख्या करी गई, इस बात को समझना। अरे बोलो हाँ कि ना। तो क्या भारत एक समाजवादी राज्य है? हाँ है। क्या भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न वाला राज्य है? हाँ है, इस बात को समझना। अरे बोलो हाँ कि ना, इस बात को समझना, ठीक है। अब देखो भैया, समाजवाद भी कई टाइप का है। अब देखो, एक आपने नाम सुना होगा मार्क्सवाद।
या मैं आपको बोलूं साम्यवाद आपने बोला होगा, ठीक है। तो मार्क्सवाद साम्यवाद की बात करेंगे तो इनके कुछ कॉन्सेप्ट हैं। सबसे पहला कॉन्सेप्ट है कि मार्क्सवाद भी समानता लेना लाना चाहता है, लेकिन किसके माध्यम से? हिंसक क्रांति के माध्यम से। समाजवाद का भी उद्देश्य समानता है, मार्क्सवाद का भी उद्देश्य समानता है, साम्यवाद का भी उद्देश्य समानता है, लेकिन मार्क्सवाद अपनी समानता हिंसक क्रांति के माध्यम से लाना चाहता है, अर्थात मैं बोलूं वर्ग संघर्ष के माध्यम से लाना चाहता है, वर्ग संघर्ष के माध्यम से। क्योंकि मार्क्स ये मानते हैं, जर्मनी में एक व्यक्ति पैदा हुआ मार्क्स, तो मार्क्स कहते हैं एक शोषक वर्ग होता है और एक शोषित वर्ग होता है। एक वो वर्ग होता है जो दूसरे का शोषण करता है, तो एक शोषण करने वाला, एक शोषित होने वाला। तो हिंसक क्रांति के माध्यम से बात करता है। तो मार्क्स जो है हिंसा की बात करते हैं, क्रांति की बात करते हैं, वर्ग संघर्ष की बात करते हैं, यानी मार्क्सवाद भी क्या लाना चाहते हैं? समानता। मेरे दोस्त साम्यवाद भी एक आदर्श अवस्था है जहां समानता होगी, जहां मेरे दोस्त कोई भूखा नहीं सोएगा, जहां बेरोजगारी नहीं होगी, जहां गरीबी नहीं होगी। लेकिन भारत में कैसा समाजवाद है? लोकतांत्रिक समाजवाद। तो भारत में लोकतांत्रिक समाजवाद है, ठीक है भैया, डेमोक्रेटिक सोशलिस्ट, लोकतांत्रिक समाजवाद है, ठीक है। कोई आपसे पूछे भारत में कैसा समाजवाद है? लोकतांत्रिक समाजवाद है, अर्थात हम यहाँ संस्थाओं के माध्यम से, संवैधानिक संस्थाओं के माध्यम से समानता लाना चाहते हैं, संवैधानिक संस्थाओं के माध्यम से समानता लाना चाहते हैं, अर्थात हम चुनाव करवाना चाहते हैं, चुनाव के माध्यम से मेरे दोस्त समानता ला रहे हैं, कानून के माध्यम से कानून बना करके समानता लेने दोस्त लाने का प्रयास कर रहे हैं, सामाजिक आर्थिक नियोजन करके, सामाजिक आर्थिक नियोजन करके, सोशल इकोनॉमिक प्लानिंग करके समानता लाना चाहते हैं। तो कोई आपसे पूछे भारत में कौन सा समाजवाद है? लोकतांत्रिक समाजवाद है। हम हिंसा के माध्यम से समानता के पक्षधर नहीं हैं, इस बात को समझना। अरे बोलो हाँ कि ना, ठीक है। तो कोई आपसे पूछे क्या भारत में समाजवादी व्यवस्था है, तो आप कह देना हाँ भारत में समाजवादी व्यवस्था है, इस बात को समझना। अरे बोलो हाँ कि ना, ठीक है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट। अब देखो यहाँ एक शब्द आया पंथ निरपेक्ष, जिसको हम सेकुलर कहते हैं, पंथ निरपेक्ष, जिसको हम क्या कहते हैं? सेकुलर कहते हैं। और आप सब जानते हैं कि भारत एक पंथ निरपेक्ष राज्य है, India is a secular country, इस बात को समझना, ठीक है। भारत एक कैसा राज्य है? पंथ निरपेक्ष राज्य है। अब पंथ निरपेक्ष राज्य का क्या मतलब होता है? पहला, जहां राज्य का अपना कोई धर्म ना हो, जहां राज्य का अपना कोई धर्म ना हो, ठीक है, अर्थात राज्य का अपना कोई राजकीय धर्म नहीं है। When state have no own religion, राज्य अपने नागरिकों के बीच धर्म के आधार पर भेदभाव न करता हो, राज्य अपने नागरिकों के बीच धर्म के आधार पर, धर्म के आधार पर भेदभाव न करता हूं, भेदभाव न करता हूं, ठीक है। और आज हमारे पास धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार भी है, इस बात को समझना, और सभी धर्म के अनुयायियों को समान रूप से धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त हो, ठीक है। सभी धर्म के अनुयायियों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त हो, धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त हो। आगे आप पढ़ेंगे मौलिक अधिकार, और वहां आप देखेंगे आर्टिकल 25 से 28 में धार्मिक स्वतंत्रता दी गई है, धार्मिक आचरण करने की स्वतंत्रता दी गई है, ठीक है। और आर्टिकल 15-16 को पढ़ेंगे तो वहां धर्म के आधार पर भेदभाव से निषेध की बात करी गई है। तो भारत एक पंथ निरपेक्ष राज्य है, क्योंकि भारत का अपना कोई धर्म नहीं है। भारत एक हिंदू राज्य नहीं है, भारत एक मुसलमान राज्य नहीं है, भारत एक इस्लामिक स्टेट नहीं है, ईसाई स्टेट नहीं है, पारसी नहीं है। भारत एक पंथ निरपेक्ष राज्य है। India is a secular country, क्योंकि भारत का अपना कोई राज्य नहीं है, धर्म नहीं है। भारत के सभी नागरिकों के बीच धर्म के आधार पर राज्य भेदभाव नहीं करता है और सबको धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है। अतः भारत कैसा राज्य है मेरे बच्चे, तो आप कह देना भारत एक पंथ निरपेक्ष राज्य है, ठीक है। तो हम संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न हैं, हम समाजवादी हैं, हम पंथ निरपेक्ष हैं, इस बात को आपको समझना है। फिर एक शब्द है बच्चा लोकतांत्रिक। कौन सा? लोकतांत्रिक। तो भारत में क्या है? लोकतंत्र है। भारत में क्या है? प्रजातंत्र है। तो चाहे लोकतंत्र बोल लो, चाहे प्रजातंत्र बोल लो, चाहे डेमोक्रेसी बोल लो, तो इसका अब्राहम लिंकन ने एक परिभाषा दी थी, लोगों का लोगों के लिए लोगों के द्वारा, ठीक है। तो जहां तंत्र में लोगों की भागीदारी हो, लोगों की भागीदारी हो, ठीक है। और आज वोट डाल के लोग चुनाव में क्या लेते हैं? भाग लेते हैं, तंत्र में भागीदारी है, लोग ही विधायक बनाते हैं, लोग ही सांसद बनाते हैं। ध्यान में रखना, जहां तंत्र में लोगों की भागीदारी हो। अब्राहम लिंकन ने क्या कहा? लोगों का लोगों के लिए, लोगों का लोगों के लिए लोगों के द्वारा बनाया गया तंत्र ही लोकतंत्र है। इस बात को समझना, लोगों की चलेगी, प्रजातंत्र की चलेगी, इस बात को आपको सारे के सारे जनता का, जनता के लिए, जनता के लिए शासन, ठीक है, ध्यान में आपको रखना है। तो लोगों का लोगों के लिए लोगों का शासन। और सबसे पहले ये बात क्लियोन नामक व्यक्ति ने बोली थी। आगे चल के अब्राहम लिंकन ने अपने भाषण में, जो कि गेटसबर्ग में भाषण दिया था, वहां पर बोला। तो गेटसबर्ग में अब्राहम लिंकन ने भाषण दिया, वहां बोला जनता का जनता के लिए जनता के द्वारा बनाया गया तंत्र ही लोकतंत्र है, इस बात को समझना। अरे बोलो हाँ कि ना? सारे के सारे साथी फटाफट स्क्रीनशॉट लेते जाएं। दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र भारत है, क्योंकि पॉपुलेशन में हम आगे और हम में डेमोक्रेसी है। चाइना में डेमोक्रेसी नहीं है, चीन में साम्यवादी व्यवस्था है, कम्युनिज्म है। अतः दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र कौन है मेरे बच्चे? भारत है। इस बात को आपको समझना है। अरे बोलो हाँ कि ना, सिंपल सी बात, ठीक है। सारे साथी बताओ हाँ कि ना। अब देखो, एक होता है प्रत्यक्ष लोकतंत्र, एक होता है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी, एक होता है प्रत्यक्ष लोकतंत्र और एक होता है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। और भारत में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र की व्यवस्था है, ठीक है, ध्यान में आपको रखना है, ठीक है। तो सारे साथी ध्यान से आपको रखना है। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि लोकतंत्र भी बोलते हैं इसको, प्रतिनिधि लोकतंत्र, प्रतिनिधि लोकतंत्र, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी, ठीक है, ध्यान में आपको रखना। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र में जनता स्वयं शासन का संचालन करती है, जनता स्वयं शासन का संचालन करती है, ठीक है। जनता स्वयं शासन का क्या करती है मेरे बच्चे? संचालन करती है प्रत्यक्ष लोकतंत्र में। लेकिन अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में क्या है? जनता अपने प्रतिनिधि को चुनती है, ठीक है। एमपी एमएलए आपने बना दिया, तो जनता अपने प्रतिनिधि को चुन करके मेरे दोस्त शासन करती है, इस बात को समझना। और आज भारत में कैसा लोकतंत्र है? अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है, प्रतिनिधि मूलक लोकतंत्र है, इस बात को आपको समझना है, ठीक है, ध्यान में आपको रखना है। यूनान में पहले प्रत्यक्ष लोकतंत्र होता था, ठीक है, यूनान में पहले प्रत्यक्ष लोकतंत्र होता था, ध्यान में आपको रखना है, ठीक है। वहां नगर राज्य था, सिटी स्टेट था, जिसको यूनानी भाषा में पोलिस कहते हैं, इस बात को समझना है। अरे बोलो हाँ कि ना, अजेश कुमार जी, सीनू जी, अंकित बघेल जी, चलिए बात समझ आई। <coughs> तो एक बात तो मुन्ना ये है, क्लियर। और एक होता है संसदीय लोकतंत्र और एक होता है अध्यक्षात्मक लोकतंत्र, इनमें भी अंतर जानिए। संसदीय लोकतंत्र और एक होता है अध्यक्षात्मक लोकतंत्र।
या आप ऐसे कह सकते हैं संसदीय व्यवस्था, अध्यक्षात्मक व्यवस्था। आप सब जानेंगे मेरे बच्चे, ब्रिटेन के अंदर, भारत के अंदर संसदीय लोकतंत्र है, जबकि अमेरिका के अंदर अध्यक्षीय लोकतंत्र है, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली है। ध्यान में रखना। तो विधायिका और कार्यपालिका यहाँ आपस में जुड़ी होंगी। तो संसदीय लोकतंत्र में क्या है? विधायिका यानी विधि बनाने वाली संस्था एवं कार्यपालिका एग्जीक्यूटिव, विधायिका एवं कार्यपालिका आपस में जुड़ी होती हैं, आपस में जुड़ी होती हैं। ठीक है। संसदीय लोकतंत्र में जो विधायिका के अंग हैं, सदस्य हैं, वो कार्यपालिका के भी होते हैं, ध्यान में रखना। ठीक है। अब जैसे विधायिका में संसद आ जाती है, विधायिका में कौन आती है भारत में? संसद आ जाती है, संसद के सदस्य, और यही संसद के सदस्य कार्यपालिका के भी हिस्सा होते हैं। और कार्यपालिका में कौन आ गया है? प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल पूरा कैबिनेट। तो संसद के सदस्य ही तो मंत्री होते हैं, ध्यान में आपको रखना है। जबकि अध्यक्षात्मक में विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका तीनों एक दूसरे से अलग होते हैं। इसमें विधायिका, कार्यपालिका एवं न्यायपालिका तीनों पृथक होते हैं, अलग होते हैं, सेपरेट होते हैं, तीनों पृथक होते हैं। इज दैट क्लियर मेरे बच्चे? ठीक है, ध्यान में रखना, ध्यान में आपको रखना है। <coughs> ठीक है, संसदीय लोकतंत्र में सामूहिक उत्तरदायित्व होता है, अध्यक्षात्मक लोकतंत्र में सामूहिक उत्तरदायित्व नहीं होता, सामूहिक उत्तरदायित्व नहीं होता। ठीक है, सामूहिक उत्तरदायित्व नहीं होता। ठीक है, ध्यान में रखना, सिंपल सी चीज। चलिए तो इनको देखेंगे कल। चलिए राहुल यादव जी, ऑफलाइन में बैच शुरू होगा ग्यारह से साढ़े बारह, तेईस तारीख से, उसमें आ जाइएगा। ठीक है, चलो थैंक यू वेरी मच, आज के लिए इतना ही। कल हम प्रस्तावना को पढ़ के कंप्लीट करेंगे कि कितने टाइप के प्रश्न प्रस्तावना से बन सकते हैं। Thank you very much.